हम एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहे हैं जिसका नाम है dentaboon. तो dentaboon क्या करता है? dentaboon सबसे पहले अगर मुझे मेरी बॉडी को जितना मर्जी महँगा, जितना मर्जी अच्छा खाना मैं खा लूँ, अगर मेरा मुँह साफ नहीं है, उसमें जर्म्स में, उसमें प्रॉब्लम्स है, तो मैं अपने हर ऑर्गन को वहाँ मैं प्रॉब्लम्स ही दे सकती हूँ। तो सबसे पहले हम जब सुबह उठते हैं, सबसे पहला काम करते हैं अपना मुँह साफ करने का, और सबसे पहले हम इनडायरेक्टली नीड भी पूरी करते हैं और हम एक बिजनेस भी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले मैं dentaboon के ऊपर जो हमारे पास इसके इंग्रेडिएंट्स है उस पर बात करूँगी कि dentaboon इसमें आयुर्वेद के पंद्रह जो अद्भुत इंग्रेडिएंट्स है वो उनसे बना है। नीम जो मुँह के बैक्टीरिया को मारेगा, तो बैक्टीरिया जितने भी इसमें ऑर्गन, सबसे पहले मैं नीम पे बात करी कि वो हमारे मुँह के बैक्टीरिया को मारता है। सेकंड हम बात कर रहे हैं काली मिर्च, जो दांत के दर्द उसकी समस्याओं को भी रोकता है। थर्ड इंग्रेडिएंट्स है इसमें पुदीना, मांसपेशियों के दर्द के साथ साथ संबंधित वो समस्याओं से भी छुटकारा दिलाता है। नेक्स्ट है हमारा पुदीना, जो मुँह की बदबू को रोकता है, पायरिया को रोकता है, इसमें बहुत जबरदस्त असर इसका है, वो दिलाता है हमें। नेक्स्ट है लौंग। लौंग दांत की दर्द के साथ साथ मसूड़ों की सूजन से हमें बचाता है। इसमें उपयोग से दांत दर्द में जल्दी आराम मिलता है, साथ ही संक्रमण को रोकता है। लौंग दांतों से मसूड़ों के एंटीसेप्टिक का भी काम करता है। नेक्स्ट है बबूल। बबूल दातुन से जो लोग अपने पहले हमने देखा बबूल से लोग दा, दांत दातुन करते थे, उससे क्या था कि पीले दांतों को वो बड़े अच्छे से साफ करता था, जिससे स्माइल भी अच्छी होती थी, हम कहीं भी बैठ के बड़े अच्छे से अपनी स्माइल पास कर सकते थे। बबूल के साथ साथ हम उससे मसूड़ों के सूजन फ्लाक्स जो होते हैं वो दांतों को मजबूत भी बनाते हैं। नेक्स्ट है तोमर। तोमर के जो बीज हैं वो दंत चिकित्सा के स्वास्थ्य के लिए एंटीसेप्टिक और दुर्गंध को रोकने के लिए और उनसे लड़ने के लिए तोमर के बीजों का बहुत बड़ा लाभदायक है। नेक्स्ट इसमें डाला है वज्रदंती, ये एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण है, तो ये दांतों और मसूड़ों को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। नेक्स्ट डाला है इसमें अदरक। तो अदरक जो है एंटीबैक्टीरियल भी है, उसकी शक्ति को अपने दांतों के लिए वो फायदेमंद भी होता है। नेक्स्ट है मुलट्ठी। मुलट्ठी पाउडर में एंटीबैक्टीरियल के साथ साथ एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज भी रखता है वो, जो हमारे मुँह के लिए बहुत उपयोगी है। ये इससे हमारे जो मुँह में बैक्टीरिया की बदबू होती है उसकी उसे भी वो दूर करता है। नेक्स्ट है दालचीनी, एंटीऑक्सीडेंट है, जिसमें मसूड़ों की सूजन पर इसका बहुत अच्छा रोल होता है। नेक्स्ट है हमारे पास दालचीनी, एंटीऑक्सीडेंट है, जिसमें कि मसूड़ों की सूजन के साथ साथ जो इसका रोल है ये बदबू को भी साफ करेगा। कई बार हमारे मसूड़ों के नीचे जो है बहुत रेड रेडिश हो जाता है, फूल जाते हैं, उनको भी ये ठीक करता है। नेक्स्ट है विडांग, दांतों के लिए एक रामबाण औषधि के रूप में हमारे पास है। tulsi दांतों की मसूड़ों को मजबूत तो करती है, इसके अलावा इसमें मुँह के छाले ठीक करने के गुण होते हैं, इसलिए oral health के लिए ये सुपर बेस्ट है। तो अरकरा एक ऐसी औषधि का, का पौधा है जो दांत दर्द को मिनटों में दूर करता है। और नेक्स्ट हमारे पास है पिपली दांतों के बीच फंसे बैक्टीरिया को ये खत्म करता है और उसके साथ साथ उसमें एक चमक भी हमारे दांतों को देता है। ग्रीन टी जो दांतों को तो मजबूत करती है और उसकी गम लाइन को भी वो साफ करती है। नेक्स्ट की हमारे दांत तो साफ करेगी ग्रीन टी, उसमें भी वो हेल्प करती है, उसके साथ वो हमारी जो एक लाइन होती है, गम लाइन जो होती है, उस पर वो सुपर काम करती है। तो विज्ञान के अनुसार अपने दांतों में कम से कम दो मिनट हम अगर अच्छी तरह से ब्रश करते हैं, अपने मुंह को अच्छे से हम काम, और मुंह के पूरे कोने को हम साफ करते हैं और अपने dentaboon सुपर ब्रश से अगर हम ब्रश करते हैं तो हम देखेंगे कि हम अपने मुंह के हर कोनों को कवर कर रहे हैं। और dentaboon पूरी फैमिली को अगर हम यू, ब्रश यूज करवाते हैं तो हम दांतों के लिए एक सुपर मसाज भी देते हैं, तो हम oral health को सही रख सकते हैं। dentaboon सुपर, आगे चलते हैं हम। dentaboon सुपर जो है दांतों को, मसूड़ों को दो सप्ताह तक राहत देना, दो सप्ताह में ये रा, राहत दे सकता है अगर हम dentaboon कंटिन्यू यूज करते हैं। ये आपकी मुस्कुराहट को वापस लाता है। इससे हम बात करेंगे अगर हम कहीं बैठ के मुस्कुरा नहीं सकते, हमारे दांत पीले हैं, तो हम अपनी सेल्फ कॉन्फिडेंस को बहुत लूज करते हैं, तो यहाँ हमारा dentaboon सुपर काम करता है। आगे चलते हैं। dentaboon जो है सुपर टूथपेस्ट जो है पारंपरिक भारतीय चिकित्सा और आधुनिक विज्ञान का एक अनूठा मिश्रण है, जो कि हमारे साइड इफेक्ट, हमारे मुंह में कोई भी साइड इफेक्ट नहीं करता है। ऐसे इफेक्टिव फार्मूले से इसे और स्वच्छता के साथ इसे बनाया गया है स्वस्थ मसूड़े रखने के लिए। आगे चलते हैं। इंग्रेडिएंट्स जो अभी मैंने बात करी है कि इसमें हमारे पंद्रह इंग्रेडिएंट्स डले हैं, जिसके मैंने बड़े डिटेल में बात कर ली है। आगे चलते हैं। इसके फायदे, तो dentaboon के फायदे हमने देखा, सांसों की दुर्गंध को हटाता है, पुदीना के गुणों से भरपूर है, तो इसका काम ही बदबू को दूर करना है। पायरिया को खत्म करता है, जैसे कि हमारे दांतों में ठंडा गर्म लगना, गम्स में प्रॉब्लम होना, इसमें ये सुपर्ब काम करता है। आपको ये वन वीक के अंदर बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। जब हम पेस्ट में एक tulsi की ड्रॉप लगा के दांतों को हल्का सा मसाज करते हैं और हम ब्रश करते हैं। सबसे अच्छी बात है कि जब हमें इसे यूज करना है उसके आधा घंटा पहले अगर हम नारियल की कुछ बूंदें भी डालकर हम इसमें कुल्ला करते हैं और पेस्ट में हम हल्का सा tulsi की एक ड्रॉप डाल के इसमें मसाज देते हैं तो इसके बहुत सुपर रिजल्ट आते हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं। दांत दर्द से बचाता है, क्योंकि इसमें लौंग का इस्तेमाल किया गया है। बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन जो लौंग है वो पेन पे काम करता है, तो वो हमारे दांत दर्द से भी लड़ता है, कैविटीज को भी दूर करता है, मुंह को भी अच्छे से साफ करता है और इसके रोगों से सूजन को भी ये क्लियर करता है। आगे चलते हैं। मसूड़ों की सूजन को कम करता है। dentaboon सुपर एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरा है, मसूड़ों की सूजन पे ये सबसे पहले काम करता है। आगे चलते हैं।
Cavity को रोकने, जैसे हम बच्चों को अक्सर देखते हैं कि हाँ छोटे छोटे बच्चों के दांत खराब होते हैं जी, ये चॉकलेट ज्यादा खाता है इसलिए दांत खराब है, मीठा ज्यादा खाता है इसलिए दांत खराब। लेकिन हमने ऐसे भी देखा है, ये प्रैक्टिकल रहा है हमारे लिए कि अगर हमारे बच्चा है उसको अभी दांत आने शुरू हुए हैं, उस कैविटीज के साथ ही उसके दांत शुरू हुए हैं, तो हम ऐसे बच्चों को क्या कर सकते हैं, ऐसे बच्चों को हम dentaboon यूज करा सकते हैं, चैम्प्स यूज करा सकते हैं। बहुत अच्छा रिजल्ट इसके पास आता है कि हमारे दांतों को ये कैविटीज से भी बचाता है। आगे चलते हैं। दांतों को चमकीला बनाता है। dentaboon सुपर जो टूथपेस्ट है वो नेचुरल रूप से दांतों में एक चमक प्रदान करता है, तो इसे लगातार हम अपने दांतों को सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं। आगे चलते हैं। दांतों को ठंडा गर्म कर, लगने से जो राहत मिलती है, तो dentaboon दांतों को ठंडा गर्म करने का रोकता है। यहाँ तक देखा है हमने, कोई भी अदर पेस्ट ऐसा यूज कर रहे हो आप कि दांतों में जो ठंडा गर्म लगता है उसे यूज करते हो तो नेक्स्ट डे फिर वो प्रॉब्लम आपके पास आता है। लेकिन हमारे पास ऐसे भी रिजल्ट हैं कि अगर हमने किसी को dentaboon दिया है तो नेक्स्ट डे अगर कुछ दिन वो कंटिन्यू महीने यूज करके भी अगर वो ड्रॉप भी लेता है तो उसको प्रॉब्लम दोबारा नहीं आता, ठंडा गर्म उसके दांतों में नहीं लगता। तो अपने dentaboon ब्रश के साथ अगर हम इस पेस्ट को यूज करते हैं, जैसे मैंने पहले बताया कि अगर हम नारियल का कुल्ला अगर उसको कराते हैं, आधे घंटे बाद हल्की मसाज हम दांतों पे dentaboon की देते हैं, तो हमें किसी भी प्रॉब्लम से ठंडा गर्म लगने की हमें कोई भी दिक्कत नहीं होती। आगे चलते हैं। दांतों के बीच के गैप को भरने में मददगार। जो हम ये नारियल की बात कर रहे हैं, ये जो हम प्रॉब्लम्स बताते आ रहे हैं, सब पे नारियल का बहुत सुपर रोल है। dentaboon का हम जब ब्रश करते हैं तो कई बार देखते हैं हम कि अगर नारियल का कुल्ला हम पहले कराते हैं तो कीड़ों को भी निकालने में ये मदद करता है दांतों के, बल्कि हमारे गैप जो हमारे दांतों के बीच में गैप है उसे भी भरने में ये मदद करता है। साथ में टेढ़े मेढ़े दांतों को भी ये एक, जैसे हम देखते हैं छोटे छोटे बच्चों के दांत जो है टेढ़े मेढ़े आने शुरू हो जाते हैं, उस पर भी ये सुपर काम करता है। तो टूथब्रश के साथ दो मिनट के जो हम ब्रश करते हैं और इसको दस मिनट तक नारियल के तेल को जो हम मुंह में रखते हैं, फिर हम उस ऑयल को फेंक के, उस तेल को फेंक के फिर हम अगर ब्रश करते हैं, हल्के मसाज देते हैं। और सबसे पहले मैं एक बात करूंगी, जब भी हम dentaboon ब्रश को पेस्ट के साथ यूज करते हैं तो आप देखते हैं कि जैसे लोग पहले दांतों को फिंगर से मसाज देते थे, लेकिन हमारा जो ब्रश है dentaboon के साथ ब्रश के इसलिए बोलना चाहूंगी कि ऐसा सुपर मसाज देता है कि आप कितना भी प्रेशर डालो दांतों को और मसूड़ों को कभी छीलता नहीं है। अगर किसी ने यूज नहीं करा तो आप इसे जरूर यूज करिए। चले आगे चलते हैं। हिलते दांतों को सुरक्षा, dentaboon सुपर टूथपेस्ट हिलते दांतों की भी सुरक्षा करता है। जैसे मान लो कई बार होता है कि फील होता है, दांतों में पेन लगता है, कई बार किसी को लगता है कि मेरे दांत जैसे हिल रहे हों, एज यहाँ पे मैटर नहीं करती, यहाँ दांतों की केयर मैटर करती है। तो dentaboon इसमें बहुत अच्छा रोल अपना करता है। इसको नियमित अगर हम यूज करते हैं, इसके बाद हम दो मिनट की अगर मसाज देते हैं तो हम अपने दांतों को सुपर यहाँ पे देखभाल करते हैं। उपयोग की विधि, प्रतिदिन सुबह उठने के बाद और रात को भोजन के बाद हम दांतों को dentaboon पेस्ट और टूथब्रश से दो से तीन मिनट अगर हम अच्छी तरह से इसे हम साफ करें और मसूड़ों को हल्की मसाज दें तो ये बहुत सुपर रिजल्ट देता है आपको dentaboon. तो dentaboon के हम जैसे मैंने बात करी कि अगर आप इसको अपने मुंह को साफ रखते हैं तो हम पूरी ही बॉडी को साफ रखते हैं, इसलिए हम बार बार बोलना चाहते हैं dentaboon सुपर हम सुबह से ही बहुत अच्छी चीज से अपनी दिनचर्या को स्टार्ट करते हैं। Thank you my recharge.